हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल Soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज एक बहुत ही बढ़िया माननीय supreme court का Latest Judgement आपको बताने वाला हूं। सुन करके आपको बहुत खुशी मिलेगी क्योंकि आपकी बहुत सारी प्रताड़ना खत्म हो जाएगी। दोस्तों, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है पता है? जब आप शादी करते हो तो उस समय आपको ये सारी चीज़ें पता नहीं होती। अब लड़की कहाँ से बिलोंग कर रही है उस पर आप ज़्यादा ध्यान देते नहीं, आप बस ये देखते हो कि आपको फैमिली सही लग रही है, लड़की सही लग रही है और रिश्ता हो जाता है। कई बार आप नॉर्थ के होते हो, लड़की साउथ की होती है, कई बार आप साउथ के होते हो, लड़की नॉर्थ की होती है, ईस्ट वेस्ट का डिस्टेंस होता है, यानी डिस्टेंस बहुत ज़्यादा होता है। और अनफॉर्चुनेटली जब आपके बीच में विवाद हो जाते हैं और आपकी पत्नी वापस अपने मायके जा करके आपके ऊपर केस दर्ज करती है तो कई बार वो डिस्टेंस हज़ार, दो हज़ार, ढाई हज़ार किलोमीटर दूर भी होता है। अब प्रॉब्लम ये आती है कि अगर आपके ऊपर एक एफ आई आर हुई है, उस एफ आई आर से आपको निकलना है, आपको bail लेनी है, आपको कोई धाराएं उसमें ऐसी लगी हैं जिसके अनुसार आपके लिए bail लेना आवश्यक है। अब दोस्तों, bail लेने के लिए भी आपको उन्हीं के प्लेस पे जाना पड़ता है और कई बार चीज़ें और वर्स्ट होती हैं। आप दोनों के बीच में इतना ज़्यादा सब कुछ खराब हो चुका होता है कि फिजिकल असॉल्ट तक हो चुके होते हैं। ऐसे में दूसरे बंदे के प्लेस पर जाना और फिर bail लेना बड़ा घातक होता है और आप बहुत भय में भी होते हैं। और कई बार ऐसा भी होता है कि इतना लंबा डिस्टेंस करके आप जाते हो और bail एक दिन में नहीं मिलती, प्रोसीजर में टाइम लगता है या उस दिन कोर्ट नहीं होती, बहुत चीज़ें होती हैं, आपका इतना दूर जाना बेकार हो जाता है। अब आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपने घर बैठे बैठे bail मिलेगी, अपने शहर में bail मिलेगी। कैसे, पूरा मामला आज मैं आपको इस वीडियो में समझाऊंगा, बताऊंगा और अभी आपकी बहुत बड़ी प्रताड़ना खत्म हो गई, ये आप समझिए। और दोस्तों, आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया हो तो फटाफट चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर दें ताकि इस चैनल पर आने वाली इस प्रकार की लेटेस्ट जानकारियां निरंतर और सबसे पहले आपको मिल सके। देखिए दोस्तों, ये यही मामला था 498 वाला। अब जो पत्नी थी, पत्नी ने राजस्थान में केस किया था और दोस्तों पति को बैंगलोर से राजस्थान ट्रैवल करना था। यहाँ पर दोस्तों ऑनरेबल supreme court ने यह कहा कि जो Session Court है और जो विभिन्न HighCourt हैं वो अपने क्षेत्राधिकार से बाहर आने वाले मामलों पर भी अग्रिम जमानत का ऑर्डर कर सकते हैं, अग्रिम जमानत दे सकते हैं। एक उदाहरण ले लेते हैं कि मान लेते हैं कोई क्राइम कंडक्ट हुआ कि नहीं, दो लोगों का झगड़ा हो गया देहरादून में, ओके। उसके बाद जो व्यक्ति था जिसने पिटाई करी थी वो देहरादून से जाकर के मुंबई में रहने लगा और जो दूसरा व्यक्ति था जिसकी पिटाई हुई थी उसने देहरादून में एक केस दर्ज करवा दिया। अब मुंबई में उसको पता चला कि देहरादून में उसकी एफआईआर हो गई है, तो उस एफआईआर के लिए जो वो anticipatory bail है वो मुंबई में ही ले सकता है, उसको देहरादून आकर के Session Court में bail लेने की आवश्यकता नहीं है। ये इसका सार है। तो माननीय supreme court ने कहा कि जो Session Court और HighCourt हैं वो अपने क्षेत्राधिकार से बाहर जाकर के भी अग्रिम जमानत दे सकती हैं। हालांकि इसके लिए कुछ नियम भी बनाए गए, ये भी कहा गया कि इसका दुरुपयोग बिल्कुल नहीं होना चाहिए, कुछ कंडीशन भी जोड़ी। यहाँ पर ये जो मामला था ये था प्रिया इंदौरिया बनाम कर्नाटका राज्य का, और इस मामले में फैसला देते हुए ऑनरेबल supreme court ने यह कहा कि सीमित अग्रिम जमानत का आदेश करने से पहले एफआईआर करने वाले जांच अधिकारी और लोक अभियोजक को नोटिस दिया जाएगा और साथ ही जो एक्यूज पर्सन होगा उसको भी ये बताना पड़ेगा कि वो वहां पर bail क्यों ले रहा है, उसे उसका कारण बताना पड़ेगा, व्याख्या देनी पड़ेगी। अब दोस्तों इस मामले में यह था कि पत्नी ने अपने पति पर राजस्थान में एक मुकदमा दर्ज किया और जो पति था उसने बैंगलोर की Session Court से अग्रिम जमानत ले ली। जो पत्नी थी उसने एक विशेष अनुमति याचिका के द्वारा इसको, इस फैसले को चुनौती दी। लेकिन दोस्तों यहाँ पर माननीय Supreme Court ने सभी के लिए रास्ता खोल दिया। माननीय Supreme Court ने क्लियर कहा कि भाई ऐसे मामलों में क्षेत्राधिकार से बाहर जाके भी जो कोर्ट्स हैं वो जमानत दे सकती हैं। अब देखो इस पर मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से कुछ चीज़ें बताता हूँ। अमूमन और मैक्सिमम ये होता था कि जहां पर एफआईआर हुई है वहीं पर जाकर के आपको anticipatory bail लेनी है। लेकिन बैंगलोर में ये प्रैक्टिस काफ़ी पहले से है। मेरे पास एक मामला आया था 2021 या 2020 में बैंगलोर का। उस मामले में सेम था, एफआईआर उसकी दर्ज हुई थी देहरादून में और उसने anticipatory bail ली थी बैंगलोर से। तो बैंगलोर में ये प्रैक्टिस पहले से थी, लेकिन अधिकतर जगहों पर इस प्रकार की प्रैक्टिस नहीं है। मैक्सिमम जगहों पर यही है, जहां एफआईआर होगी वहीं से आपको ये भी मिलेगी। अभी माननीय Supreme Court ने इस मामले के मद्देनजर सार्वजनिक हित में ये बात कह दी कि भाई कहीं पर भी आपकी एफआईआर दर्ज है, आप अपने प्लेस पर anticipatory bail ले सकते हो। उसके लिए आपको उस पर्टिकुलर प्लेस की Session Court या HighCourt में जाकर anticipatory bail लेने की जरूरत नहीं है। अब दोस्तों ये सभी के लिए रास्ते खुल गए, क्योंकि Supreme Court का कोई भी फैसला अपने आप में एक कानून क्रिएट करता है। तो इन शॉर्ट आप ये कह सकते हो जो आपकी सबसे बड़ी प्रताड़ना थी कि bail लेने के लिए दूर दूर जाना, परेशान होना, कई कई डेट लगती थी कई बार, और कई बार एक बार में काम होता भी नहीं था, कई बार कोर्ट नहीं होती थी, कई बार और परेशानियां, आपकी सबसे बड़ी हैरेसमेंट वहीं हो जाती थी। और दूसरा, दूसरे प्लेस पर इतना दूर आप किसी को जानते भी नहीं होते तो आपको पता नहीं होता था किस लॉयर को हायर करें किसको नहीं। एटलीस्ट अपने प्लेस पे आदमी को जानकारी होती है, सब कुछ पता रहता है, जानने वाले होते हैं, आपको सजेस्ट करने वाले होते हैं और आपको भय भी नहीं होता कि आपके साथ कुछ गलत हो जाएगा। तो ये बहुत बढ़िया फैसला है। बस बात यही है कि इसका मिसयूज नहीं होना चाहिए। इस चीज़ के लिए न्यायालय ने बहुत क्लियर कट इस फैसले में बताया है कि ऐसा ना हो कि मनमाने तरीके से किसी भी अदालत का आप दरवाजा खटखटा रहे हैं anticipatory bail के लिए, ऐसा नहीं चलेगा। आप प्रॉपर जस्टिफिकेशन कोर्ट को देंगे कि क्यों आप वहां से bail ना लेकर के यहां से bail ले रहे हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि इस निर्णय के बाद बहुत सारे लोगों को राहत मिलेगी, आपको भी बहुत खुशी मिली होगी। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.